हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका studynonstop में। इस वीडियो में हम हिंदी का एक प्रैक्टिस सेट लगाएंगे। इसमें मैंने 50 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को शामिल किया है जो कि एग्जाम्स में रिपीट हुए हैं। तो आप भी मेरे साथ सेट लगाएं क्योंकि आपके आने वाले किसी भी एग्जाम जिसमें हिंदी पूछा जाता हो उसमें काफ़ी हेल्प करेगा। और आप कितना स्कोर कर पाते हैं ये भी आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएँ। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, नीचे लिखे वाक्य के लिए एक शब्द बताइए। तो शरण पाने को इच्छुक इसके लिए एक शब्द बताना है। तो ऑप्शंस यहाँ पे दिए हुए हैं परमार्थी, शरणार्थी, स्वार्थी, समदर्शी। तो इसका जो सही आंसर है वो है शरणार्थी। शरण पाने को इच्छुक यानी कि शरणार्थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पूछने के योग्य, इसके लिए एक शब्द बता, एक, इसके लिए एक शब्द बताना है। तो पूछने के योग्य इसके लिए एक शब्द है, इसमें से प्रष्टव्य। पूछने के योग्य यानी कि प्रष्टव्य। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इस सरकारी गजट में छपी सूचना, इसके लिए एक शब्द बताना है। तो सरकारी गजट में छपी सूचना के लिए एक शब्द है अधिसूचना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रात्रि में घूमने वाला, इसके लिए एक शब्द बताना है। तो रात्रि में घूमने वाले को हम कहते हैं निशाचर। तो इसका आंसर हो जाएगा फर्स्ट वाला, निशाचर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वास्तविक मूल्य से अधिक लिया जाने वाला मूल्य, इसके लिए एक शब्द बताना है। तो वास्तविक मूल्य से अधिक लिया जाने वाला मूल्य, इसके लिए एक शब्द है अधिमूल्य। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित दिए गए शब्दों में से मुहावरे का सही अर्थ दिए गए विकल्पों में से चुनिए। तो छाती पर सांप लोटना, ये मुहावरा है, इसका सही अर्थ बताना है। तो छाती पर सांप लोटना, इसमें से इसका जो सही अर्थ है वो है ईर्ष्या होना। छाती पर सांप लोटना यानी कि ईर्ष्या होना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गुलछर्रे उड़ाना, ये मुहावरा है, इसका सही अर्थ बताना है। तो गुलछर्रे उड़ाना यानी कि आमोद प्रमोद करना। तो इसका आंसर हो जाएगा फर्स्ट वाला। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंधे की लकड़ी, ये मुहावरा है, इसका अर्थ बताना है। तो अंधे की लकड़ी, तो इसका जो इस मुहावरे का जो सही अर्थ है वो है एकमात्र सहारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उगल देना, इस मुहावरे का सही अर्थ बताना है। तो उगल देना मुहावरे का जो सही अर्थ होता है वो है गुप्त बात कहना। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाथ पीले करना। तो हाथ पीले करना मुहावरे का जो सही अर्थ होता है वो है लड़की का विवाह करना।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्तनी के अनुसार शुद्ध शब्द का चयन कीजिए। तो यहाँ पे उंगलियाँ लिखा हुआ है, इसमें से आपको बताना है कौन है जो सही तरीके से लिखा हुआ है। तो उंगलियाँ, ये पहला वाला गलत है, इस तरह से नहीं लिखा जाएगा। और ये ये लिखा हुआ है उंगालियाँ, तो ऐसे ये भी गलत है। और यहाँ पे लिखा हुआ है उंगलियाँ, तो ये भी गलत है। तो इसका जो सही आंसर है वो है लास्ट वाला, उंगलियाँ, इस तरह से सही तरीके से लिखा जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्तनी के अनुसार शुद्ध शब्द का चयन कीजिए। यहाँ पर व्यवहारिक लिखा हुआ है, आपको बताना है कौन सा सही तरीके से लिखा हुआ है। तो इसका जो सही आंसर है वो है फर्स्ट वाला, व्यवहारिक सही तरीके से इस तरह से लिखा जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन भी वर्तनी के अनुसार शुद्ध शब्द का चयन करना है। तो इसमें कोशिश लिखा हुआ है, बताना है कोशिश कौन सा है जो सही तरीके से लिखा हुआ है। तो इसका जो सही आंसर है वो है लास्ट वाला, फोर्थ ऑप्शन, कोशिश इस तरह से लिखा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित दिए गए शब्दों में से पर्यायवाची शब्द का चयन करें। तो आगंतुक, इसका पर्यायवाची बताना है। तो आगंतुक मतलब होता है मेहमान, तो इसका हो जाएगा थर्ड ऑप्शन, मेहमान। नेक्स्ट क्वेश्चन है अंबर। तो अंबर मतलब होता है आकाश, तो इसका जो, इसका पर्यायवाची बताना है। तो अंबर का पर्यायवाची हो जाएगा अंतरिक्ष, मतलब कि आकाश। नेक्स्ट क्वेश्चन है सुरेश। तो सुरेश का पर्यायवाची बताना है। तो सुरेश का जो पर्यायवाची होता है वो है इंद्र। नेक्स्ट क्वेश्चन में उपवन का पर्यायवाची बताना है। तो उपवन का जो पर्यायवाची होता है वो है, इसमें से उपवन का पर्यायवाची हो जाएगा बगीचा। नेक्स्ट क्वेश्चन में मनोहर का पर्यायवाची बताना है। तो मनोहर का जो पर्यायवाची होता है वो है सुहावना। नेक्स्ट क्वेश्चन में निम्नलिखित दिए गए शब्दों में से विलोम शब्द का चयन करें। तो अल्प का विलोम शब्द बताना है। तो अल्प मतलब होता है थोड़ा, तो अल्प का जो विलोम हो जाएगा वो हो जाएगा अधिक, तो इसका थर्ड, थर्ड ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित दिए गए शब्दों में से विलोम शब्द का चयन करें। तो निर्गुण का विलोम शब्द बताना है। तो निर्गुण का जो विलोम शब्द होता है वो होता है सगुण। नेक्स्ट क्वेश्चन है जीवन, जीवन का विलोम शब्द बताना है। तो जीवन का जो विलोम शब्द होता है वो है मरण।
नेक्स्ट क्वेश्चन है नीचे दिए वाक्यों में रिक्त स्थान के लिए सबसे उपयुक्त शब्द को चुनिए। तो आपको यहाँ पर जो सबसे सटीक बैठता हो वो ऑप्शन आपको चुनना है। तो वाक्य है, इस परिस्थिति में आपकी सहायता करना कठिन है। तो यहाँ पर क्या आएगा? तो यहाँ पर जो इसका जो सबसे सटीक बैठ रहा है वो है विषम। इस विषम परिस्थिति में आपकी सहायता करना कठिन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डाकू अपने कार्यों के लिए होते हैं, तो यहाँ पे क्या आएगा? तो प्रसिद्ध होते हैं, ये तो गलत हो जाएगा। विख्यात ये भी गलत हो जाएगा, सुविख्यात ये भी गलत हो जाएगा। तो जो इसका सही आंसर है वो है डाकू अपने कार्यों के लिए कुख्यात होते हैं। इस क्वेश्चन में आपको बताना है कि किस भाग में त्रुटि है। तो वाक्य है, देव बहुत अच्छा तरह से मशीन चलाता है। तो आपको बताना है इसमें से कौन से भाग में त्रुटि है। तो यहाँ पर त्रुटि है अच्छा, यहाँ पर होना चाहिए देव बहुत अच्छी तरह से मशीन चलाता है। तो इसके तो इसमें जो एरर हो जाएगा हो जाएगा वाक्य ए में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विशाल अपने परिश्रम से सबको प्रभावित कर रहा है। इसमें आपको बताना है कि त्रुटि कहाँ है। तो इसमें कोई त्रुटि नहीं है, विशाल अपने परिश्रम से सबको प्रभावित कर रहा है, तो इसमें कोई त्रुटि नहीं है। तो इस आपका सही आंसर हो जाएगा डी वाला, कोई त्रुटि नहीं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा फोर्थ, कोई त्रुटि नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आटा पिसवाने के लिए उसे पाँच मील दूर जाना पड़ता है। इसमें आपको बताना है कि एरर कहाँ है। तो यहाँ पर जो त्रुटि हो जाएगी हो जाएगी आटा, यहाँ पर गेहूँ होना चाहिए। तो इसके वाक्य ए में एरर है, तो इसका आंसर हो जाएगा वाक्य ए में एरर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निर्भय एक धनी परिवार से बिछोह रखता है। तो जो इसमें एरर है वो है बिछोह, यहाँ पर होना चाहिए संबंध। निर्भय एक धनी परिवार से संबंध रखता है। तो यहाँ पे जो त्रुटि है वो है वाक्य सी में, तो इसका आंसर हो जाएगा थर्ड वाला। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चौराहा कौन सा समास है। तो आपको बताना है चौराहे में कौन सा समास है। तो चौराहे का जो पहला पद है वो संख्यावाची है, तो संख्यावाची पद होता है, पहला पद जो संख्यावाची होता है वो होता है द्विगु समास में, तो इसका आंसर हो जाएगा थर्ड वाला, द्विगु समास है इसमें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पवन का संधि विच्छेद है। तो पवन का जो इसमें से सही संधि विच्छेद है वो है थर्ड वाला, पो प्लस अन, और इसमें अयादि संधि है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वीर का स्त्रीलिंग है। तो वीर का जो स्त्रीलिंग होता है वो है वीरांगना, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा थर्ड वाला, वीरांगना।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, गीता मंद मंद मुस्कुरा रही है, इस वाक्य में मंद मंद व्याकरण की दृष्टि से क्या है? तो इस वाक्य में व्याकरण की दृष्टि से मंद मंद है क्रिया विशेषण। क्रिया विशेषण उसे कहते हैं जो क्रिया की विशेषता बताता है। तो इस वाक्य में मुस्कुरा ये क्रिया है और मंद मंद जो है ये इस क्रिया की विशेषता बता रहा है, तो मंद मंद हो जाएगा क्रिया विशेषण। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ठठेरा शब्द का लिंग परिवर्तित कीजिए। तो ठठेरा शब्द का लिंग परिवर्तित करना है तो इसको स्त्रीलिंग में बना देना है, तो ये हो जाएगा इसका सही आंसर ऑप्शन सी ठठेरिन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, करुण रस का अस्थायी भाव क्या है? तो करुण रस का जो अस्थायी भाव होता है वो है, करुण रस का अस्थायी भाव है शोक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खूंटी शब्द का बहुवचन बताइए। तो खूंटी शब्द का इसमें से बहुवचन हो जाएगा ऑप्शन ए खूंटिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विद्वान शब्द का स्त्रीलिंग क्या होगा? तो विद्वान शब्द का जो स्त्रीलिंग होता है इसमें से हो जाएगा विदुषी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वाक्य के लिए एक शब्द चुनिए। तो वाक्य है किसी की सहायता करने वाला, तो इसके लिए एक शब्द चुनना है। तो किसी की सहायता करने वाले को कहते हैं सहायक, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए सहायक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भला चाहने वाला, इसके लिए एक शब्द चुनना है। तो भला चाहने वाले को कहते हैं हितैषी, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी हितैषी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लिंग की दृष्टि से दही क्या है? तो लिंग की दृष्टि से जो ये दही है ये है पुल्लिंग, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी पुल्लिंग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सगुण शब्द का विलोम है। तो सगुण शब्द का जो विलोम होता है वो है निर्गुण। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वजाति का विलोम है। तो स्वजाति का जो विलोम होता है वो होता है विजाति, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी विजाति। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूर्य का पर्यायवाची है। तो सूर्य का जो पर्यायवाची है इसमें से भास भास्वर तो ये नहीं होगा, प्रकाश ये भी नहीं होगा, तेज ये भी नहीं होगा, तो सूर्य का जो इसमें से पर्यायवाची है वो है ऑप्शन बी मार्तंड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, समुद्र के लिए पर्यायवाची है। तो इसमें से जो समुद्र के लिए पर्यायवाची है वो है पारावार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चाँद पर थूकना मुहावरे का आशय है। तो चाँद पर थूकना मुहावरे का जो इसमें से सही अर्थ है वो है असंभव काम करना, ऑप्शन ए।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, कलम तोड़ना मुहावरे का अर्थ है। तो कलम तोड़ने, तोड़ना मुहावरे का अर्थ होता है अच्छा लिखना। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, अच्छा लिखना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पर्ण का तद्भव शब्द है। तो पर्ण का जो तद्भव शब्द है वो है वो है पत्र। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गोबर का तत्सम रूप है। तो गोबर का जो इसमें से तत्सम रूप है वो है गोमय, ऑप्शन बी गोमय। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित शब्दों में से कौन सा शुद्ध है? तो इसमें कवित्री लिखा हुआ है, आपको बताना है कि कौन सा है जो सही तरीके से लिखा हुआ है। तो इसमें से कवित्री जो सही तरीके से लिखा हुआ है वो है ऑप्शन बी कवयित्री, ये सही लिखा हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जिसके पास कुछ ना हो उसके लिए उपयुक्त शब्द है। तो जिसके पास कुछ ना हो उसे हम कहते हैं अकिंचन। इसके लिए एक शब्द हो जाएगा, जिसके पास कुछ ना हो उसके लिए अकिंचन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शांत रस का अस्थायी भाव है। तो शांत रस का जो अस्थायी भाव होता है वो है निर्वेद। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सही विराम चिन्हों वाला वाक्य है। तो इसमें से सही विराम चिन्हों वाला जो वाक्य है वो है पहला वाला, जो पत्र आया है कहाँ है, ये पहला वाला वाक्य सही विराम चिन्हों वाला। तो दोस्तों आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो लाइक जरूर कर दीजिए और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए, क्योंकि इस तरह के वीडियोज़ मैं बनाता रहता हूँ। और वीडियो देखने के लिए thank you, bye.